Hey guys, welcome to ideal computer institute. मेरा नाम विवेक है। तो गाइस DCA के इस कोर्स में ये मेरा वीडियो नंबर सिक्स होने वाला है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मेमोरी क्या होता है, साथ ही RAM और सीपीयू क्या होता है। जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि हम कहीं अगर Mobile लेने जाते हैं अपने शॉप या कहीं पे भी, तो हम सबसे पहले चेक करते हैं कि ये इसका मेमोरी क्या है और इसका RAM क्या है। तो हम आज यही बात करने वाले हैं कि हम यही चीज़ क्यों चेक करते हैं, इसका अगर हमारे सिस्टम में ना हो तो क्या दिक्कत आ सकती है, अगर ज़्यादा ये चीज़ है तो क्यों सिस्टम पावरफुल माना जाता है। जैसे कि आपको पता ही है, कहते हैं कि हाँ जिसका RAM जिस Mobile का ज़्यादा है वो अच्छा वर्क करेगा। तो ऐसा क्या चीज़ है, ये सारा कुछ मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, साथ ही चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही अगर आप इस नोट्स को पाना चाहते हो तो हमारे सोशल मीडिया यानी इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल रहा है, वहाँ जाके आप फॉलो करके मैसेज कीजिए, आपको नोट्स प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। चलिए हम चलते हैं अपने वीडियो की ओर बिना टाइम गवाए। तो सबसे पहले हम बेसिक बात आज करते हैं कि ये मेमोरी पहले क्या है। तो समझिएगा, जैसे हम और हमारे और आपके लिए, मतलब एक ह्यूमन का हम बात करें, एक इंसान का, तो ब्रेन क्या करता है, एक डाटा स्टोर करने का काम करता है और साथ ही वो हमको इंस्ट्रक्शन भी देता है कि हाँ आपको इस समय ये करना है। ये सारा वर्क हमारे शरीर को कौन चलाता है, तो एक ब्रेन चलाता है। उसी तरह से जो है मेमोरी जस्ट लाइक एक ह्यूमन ब्रेन की तरह ही काम करता है कंप्यूटर के लिए। तो हम क्या कह सकते हैं, कंप्यूटर में इसका यूज क्यों करते हैं मेमोरी को, डाटा को स्टोर करने के लिए, साथ ही इंस्ट्रक्शन को देने के लिए कंप्यूटर को कि हाँ चलो आपको ये इंस्ट्रक्शन दिया आप कीजिए ये, या आपके पास मैं ये डाटा रख रहा हूँ आप डाटा रखिए। तो मेमोरी आप समझ गए क्या है। तो डाटा को स्टोर करने के लिए साथ ही कंप्यूटर में कोई भी इंस्ट्रक्शन देने के लिए हम मेमोरी का यूज करते हैं। तो अब बात आती है कि डाटा तो कुछ भी हो सकता है। अब डाटा हमारे पास डिफरेंट टाइप के हैं कि चलो हाँ आपको मैं एक ऐसा डाटा दे रहा हूँ जो आपको लाइफ टाइम तक रखना है अपने सिस्टम में। साथ ही ऐसा भी डाटा हो सकता है कि मैं आपको ये डाटा दे रहा हूँ, आप जब सिस्टम पे वर्क कर रहे हैं उतना ही देर के लिए रखें। तो इस तरह से हम बात करेंगे तो हमारे पास जो है मेमोरी के तीन तरह के टाइप्स हो जाएंगे। जो हमारा पहला होगा कैच मेमोरी, दूसरा हमारा प्राइमरी मेमोरी जिसको हम मेन मेमोरी के नाम से भी जानते हैं, साथ ही हमारा तीसरा जो है सेकेंडरी मेमोरी। तो चलिए वन बाय वन सारे चीज़ को डिस्कस करते हैं इनके टाइप्स के बारे में। तो चलिए हम समझते हैं, सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि प्राइमरी मेमोरी क्या है। उसमें भी हम सबसे पहले समझेंगे प्राइमरी मेमोरी ये हमारा जो है एक RAM है टाइप कहिए आप इनका। तो चलिए समझते हैं ये RAM क्या होता है। ओके, तो RAM का हम फुल फॉर्म जो हमारा नाम है वो है रैंडम एक्सेस मेमोरी। आप लोग पता ही है, आप लोग फ़ोन लेते हैं तो कहते हैं कि इसका RAM इतना है, Laptop लेते हैं तो कहते हैं इसका RAM एट जी बी है, सिक्सटीन जी बी है, फोर जी बी है। तो ये RAM, RAM का फुल फॉर्म हो गया रैंडम एक्सेस मेमोरी। RAM का वर्क क्या होता है वो समझिएगा, वर्चुअल स्पेस देता है किसी भी कंप्यूटर सिस्टम या Mobile का। यहाँ पे हम Mobile का बात नहीं करेंगे क्योंकि हम पढ़ रहे हैं कंप्यूटर सिस्टम के बारे में, तो हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कंप्यूटर के बारे में। तो RAM का क्या काम है कि कंप्यूटर सिस्टम को वर्चुअल स्पेस देता है, जिसके कारण किसी भी डाटा को मैनेज और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में आसानी होता है। RAM का मेन काम क्या है, वर्चुअल स्पेस देना कोई भी कंप्यूटर सिस्टम को।
जिससे हमको कैसी मदद मिलती है डाटा को मैनेज करने और कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में हमको बहुत जल्दी सहूलियत मिलती है। हर Mobile और कंप्यूटर सिस्टम के लिए बहुत ज़रूरी पार्ट होता है। जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि रैम जो है कोई भी कंप्यूटर सिस्टम हो या Mobile हो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये। रैम में लग गया मेमोरी, और मेमोरी लग गया मतलब क्या है, वहाँ डाटा स्टोर होगा। तो यही चीज़ है कि रैम जो है ये कंप्यूटर के डाटा को स्टोर करने का काम करता है। आप रैम को आप जो है प्राइमरी मेमोरी भी कह सकते हैं। अगर हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे तो रैम जो है प्राइमरी मेमोरी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि जब भी हम कंप्यूटर में करंट टाइम में कोई भी काम कर रहे होते हैं तो उनका जो भी डाटा होता है वो रैम में स्टोर होता है। अब इस पॉइंट को आप एक एग्जांपल के थ्रू समझिएगा। तो इस एग्जांपल के थ्रू आप बहुत आसानी से इस रैंडम एक्सेस मेमोरी को समझ सकते हैं कि इनका वर्क क्या है, कैसे ये काम करता है, कैसे डाटा स्टोर करता है। तो सपोज डेट आप मान लीजिए कि आप एक माइक्रोसॉफ्ट जो है ऑफिस वर्ड उस पर आप वर्क कर रहे हैं। आप उसमें एक हज़ार या कुछ भी आप दस या एक हज़ार समझिए आपने वर्ड उसमें टाइप करके रख दिया। अब क्या है, वहाँ पे जो भी डाटा आपने टाइप किया वो अभी तक हम जब तक उसको सेव नहीं करेंगे अपने कंप्यूटर सिस्टम मतलब हार्ड डिस्क में, तब तक वो डाटा मेरे पास सेव नहीं है। लेकिन वो कंप्यूटर में तो शो हो रहा है, मतलब वो कहीं ना कहीं वो सेव तो ज़रूर है, शो हो रहा है। तो वो जो डाटा है हमारा वो रैंडम एक्सेस मेमोरी रैम में सेव रहता है। जब तक कि हम उसको हार्ड डिस्क में सेव नहीं करेंगे वो हमारा रैम तक ही सेव रहेगा। और बात करते हैं कि अगर हम काम कर रहे हैं वहाँ पे हमने टाइप किया, अगर उसी बीच हमारे कंप्यूटर सिस्टम जो हम यूज कर रहे हैं वहाँ पे पावर ऑफ हो जाए तो क्या होगा, तो रैंडम एक्सेस मेमोरी पे हम जो भी वर्क कर रहे होंगे वो सारा डाटा हम लॉस कर देते हैं। अगर पावर ऑफ होता है तो याद रखिएगा रैंडम एक्सेस मेमोरी पे जो भी डाटा हम रखें वो सारा लॉस हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे हम माइक्रोसॉफ्ट में हमने एक हज़ार वर्ड लिखा, इसी बीच में अगर पावर ऑफ हो गया और उसको हम जब तक हार्ड डिस्क में हम सेव नहीं किए हैं ये रैंडम एक्सेस मेमोरी में ही रहेगा। और उतने बीच में अगर पावर ऑफ होता है तो जो भी हम डाटा टाइप किए हैं वो डाटा हमारा लॉस हो जाएगा। तो समझ गए, इससे यहाँ से एक पॉइंट ये भी निकलता है कि अगर आप जो है काम करने के बीच में डाटा सेव नहीं करते और पावर ऑफ हो जाता है तो आपका जो भी डाटा रहेगा वो सारा चला जाएगा। ओके, इनके टाइप्स के बारे में बात करेंगे तो रैम भी दो तरह के होते हैं, एक हमारा होता है एस आर एम और दूसरा हमारा होता है D R M. S R M मतलब हो गया स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी और डी आर एम मतलब हो गया डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। अब समझते हैं one by one S R M क्या होता है और डी आर एम क्या होता है। एस आर एम जो है ये कंप्यूटर में यूज होने वाले मेमोरी में दो बेसिक मेमोरी में से एक है। इनका काम क्या होता है, लगातार जो है इलेक्ट्रिक पावर की इसको ज़रूरत पड़ता है। इनका जो भी काम होता है उसमें हमको लगातार इलेक्ट्रिक पावर की ज़रूरत होता है। इसमें स्टोर की हुई कोई भी डाटा याद रखने के लिए रिफ्रेश की कोई ज़रूरत नहीं होती है। समझ गए इस पॉइंट को। और ये एस आर जो है एक वोलाटाइल मेमोरी होता है। वोलाटाइल मेमोरी हम उसको कहते हैं जिसमें कि पावर अगर कट हो जाए तो उसका कोई भी डाटा हमारे पास अवेलेबल ना हो, मतलब ख़त्म हो जाए, तो उसको हम वोलाटाइल मेमोरी कहते हैं। और इसी का दूसरा हो जाता है नॉन वोलाटाइल, जिसमें अगर पावर कट भी हो तो उसका डाटा हमारे पास स्टोर रहे, जब भी हम कंप्यूटर सिस्टम को ऑन करें तो हमारा सारा डाटा मिल जाए, तो होता है हमारा नॉन वोलाटाइल मेमोरी। डीआरएम यहाँ पे जस्ट हम स्टैटिक मेमोरी जो हम पढ़े हैं उससे जस्ट ये उल्टा काम करेंगे। डीआरएम कहने का मतलब क्या है, इसको बार बार रिफ्रेश करने की जरूरत पड़ती है ताकि कोई भी डाटा को ये याद रख सके। डीआरएम मतलब क्या हो गया, dynamic random access memory. Dynamic memory भी एक वोलाटाइल मेमोरी होता है, क्योंकि एक बार जब पावर अगर ऑफ कर दिया जाता है, अगर डाटा हम काम कर ही रहे और इतने बीच में अगर पावर हम ऑफ करते हैं तो इनमें भी उपस्थित जो भी डाटा है वो डाटा हम लॉस्ट कर देते हैं। तो इसलिए डीआरएम भी हमारा जो है एक वोलाटाइल मेमोरी का रूप है, मतलब हमारा रैम ही एक वोलाटाइल मेमोरी है, आप यहाँ से ये भी समझ सकते हैं। चलिए हम नेक्स्ट पार्ट करेंगे हम प्राइमरी मेमोरी का ही रोम, जिसका नाम है रीड ओनली मेमोरी। रैम और रोम दो चीज़ आपको इम्पोर्टेंट है, तो चलिए हम समझते हैं रोम क्या है। रोम जो है हमारा रैम की तरह ही हमारे कंप्यूटर सिस्टम और Mobile के लिए जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट ज़रूरी हिस्सा है। जिस तरह से हमारा रैम अगर नहीं होगा तो हमारा सिस्टम या कंप्यूटर जो भी हो वो अच्छे से वर्क नहीं करेगा, उसी तरह हमारा रोम भी एक इम्पोर्टेंट हिस्सा है हमारे कंप्यूटर सिस्टम के लिए। रोम जो है कंप्यूटर सिस्टम का प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस होती है। ये जो है एक चिप के आकार का होता है जो कंप्यूटर के मदरबोर्ड आप देख सकते हैं यहाँ पे उससे जुड़ा होता है। ओके, जिस तरह से हम रैम में अगर डाटा हम वर्क कर रहे हैं, कोई काम कर रहे हैं कंप्यूटर सिस्टम पे और हमारा कंप्यूटर सिस्टम पावर ऑफ होता था तो वहाँ पे हम जो भी डाटा रखते थे वो हमारा डाटा जो है लॉस होता था। लेकिन जस्ट यहाँ पे अपोजिट वर्क करेगा हमारा रोम। इसमें आप कोई भी डाटा अगर एक बार रख देते हैं तो सिस्टम अगर ऑफ भी हो जाए दौरान तो आपका जो भी डाटा रहेगा वो सुरक्षित रहता है। मतलब जो है इसमें डाटा जो है क्या हो सकता है, लॉस नहीं हो सकता है। और आपको मैं पहले ही बता दिया हूँ कि नॉन वोलाटाइल क्या है, तो रोम जो है एक नॉन वोलाटाइल मेमोरी है, क्योंकि अगर हम इसमें पावर ऑफ कर देते हैं तब पर भी हमारा डाटा जो है वो सेफ रहता है, तो इसलिए जो है इसे हम नॉन वोलाटाइल मेमोरी कहते हैं। रैम जो हो गया वो हमारा वोलाटाइल हो गया और रोम जो हो गया हमारा नॉन वोलाटाइल हो गया। अब जो हम रोम का बात करते हैं तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि हम रोम का यूज़ सिर्फ कंप्यूटर सिस्टम या Mobile में ही हम इस्तेमाल करते हैं अपना डाटा को स्टोर करने के लिए, तो ऐसा नहीं है। इसे आप जो है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, बहुत सारा ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जिसमें कि हम इसका यूज करते हैं, जैसे हमारा हो गया washing machine, TV, AC, lift, इस सब में भी हम रोम का इस्तेमाल करते हैं। अब बात करते हैं कि हम इसमें क्यों रोम का इस्तेमाल करते हैं। रोम के पास एक कैपेसिटी है कि वो डाटा को स्टोर करके रखेगा अपने पास, चाहे वो पावर ऑफ भी हो जाए या कुछ भी। अगर हम इसमें इस तरह का प्रोग्रामिंग सेट कर दे, जैसे हम वॉशिंग मशीन का हम बात करते हैं, तो इसमें रोम इसलिए सेट किया जाता है कि चलिए हम इसको दे दिए कि हाँ आपको पाँच पे घुमा के अपने आप को ऑफ करना है, तो चार बार इसने घुमा लिया, लेकिन पांचवी बार में जब भी आया तो ये क्या हो गया, लाइट वहाँ पे ऑफ हो गया। अब लेकिन यहाँ पे तो एक राउंड इसको तो और मारना था, तो रोम का हम यूज इसीलिए करते हैं कि जब भी ये पावर आए तो उसको याद रहेगा अपना डाटा इसको मिला है, हमको पाँच राउंड लगाना है तो हमने चार लगा लिया और एक राउंड और बाकी, तो ये एक राउंड और घुमाएगा जब भी लाइट आएगा। तो इसलिए हम बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में भी हम रोम का यूज करते हैं। रोम का पांच प्रकार होता है, जैसे हमारा P ROM, E P ROM, E E P R O M और ये ई ए आर ओ एम और एक फ्लैश मेमोरी। ये इन सारे का जो है यहाँ पे मैंने फुल फॉर्म लिख दिया है। अब चलिए हम नेक्स्ट मेमोरी यानी कि सेकेंडरी मेमोरी के बारे में बात करते हैं। सेकेंडरी मेमोरी को अलग से जोड़ा जाता है और यह एक स्टोरेज का भी काम करती है, तो इस सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस भी कहते हैं। प्राइमरी मेमोरी के अपेक्षा इसकी गति जो है कम होती है, लेकिन इसकी स्टोरेज क्षमता जो है प्राइमरी मेमोरी से ज़्यादा होती है और ज़रूरत पड़ने पर हम इसे अपडेट मतलब इसको या तो बढ़ा सकते हैं या तो हम घटा सकते हैं। सेकेंडरी मेमोरी जो है मुख्यतः चार प्रकार के होते हैं, जैसे हमारा magnetic tape, magnetic disc, optical disc, USB flash drive. तो सेकेंडरी मेमोरी समझ गए क्या चीज़ है। अब इसको एक एग्जांपल के थ्रू समझिए कि आपके पास एक कंप्यूटर सिस्टम है, आप उसमें जो जो भी डाटा आप वहाँ पे सेव कर रहे हैं, आपका स्टोरेज जो है वो फुल हो गया, तो वहाँ पे आप क्या करेंगे, सेकेंडरी मेमोरी का यूज करेंगे। तो सेकेंडरी मेमोरी क्या हो गया, आप जैसे पेन ड्राइव का बात कर लीजिए या सीडी ड्राइव, आप उसमें अब क्या होगा, पेन ड्राइव अगर यूज करते हैं तो जो भी डाटा है वो आप इस पेन ड्राइव में भी रख सकते हैं या अपने कंप्यूटर सिस्टम का आप जो है डाटा को यहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो ये एक मेमोरी का टाइप है जो हमारे कोई भी कंप्यूटर सिस्टम या कोई भी सिस्टम को ये मेमोरी को अपग्रेड या डाउन भी कर सकता है, ये आप पे डिपेंड करता है। तो समझ गए सेकेंडरी मेमोरी। जैसे हमारा हो गया सेकेंडरी मेमोरी का एक most important example pen drive, CD या DVD drive, floppy disk, hard disk, ये सब हमारा क्या है सेकेंडरी मेमोरी का टाइप्स है। चलिए हम अब नेक्स्ट मेमोरी यानी कि सबसे लास्ट जो है कैश मेमोरी के बारे में हम बात करते हैं। कैश मेमोरी जो है आकार में बहुत छोटा होता है, लेकिन ये कंप्यूटर की मेन मेमोरी से बहुत तेज होता है। समझ गए, जो हमारा मेन मेमोरी है वो बहुत तेज होता है, इनसे मेन मेमोरी से बहुत तेज होता है कैश मेमोरी। इसे सीपीयू के भी मेमोरी कहा जाता है, जिन्हें प्रोग्राम और निर्देश के बारे में इस्तेमाल किया जाता है। अब जैसे हम कोई भी प्रोग्राम या निर्देश दे तो वो कौन मेमोरी का काम होगा, हमारा कैश मेमोरी का काम होगा। तो I hope आप समझ गए होंगे मेमोरी का ये तीन टाइप, प्राइमरी, सेकेंडरी और कैश। हमारा मेन इंपॉर्टेंट था प्राइमरी मेमोरी। चलिए हम जानते हैं अब सीपीयू क्या होता है। सीपीयू का जो फुल फॉर्म होता है वो हमारा सेंट्रल प्रोसेस यूनिट होता है। बार बार आपको याद रखना है ये सीपीयू, सीपीयू क्या होता है, तो सीपीयू जो है सेंट्रल प्रोसेस यूनिट होता है। सीपीयू का जो मेन काम हम बात करेंगे तो देखिए कोई भी डाटा अगर हम कंप्यूटर सिस्टम को देते हैं तो वो हमारा क्या हो गया, इनपुट हो गया। तो इस ये इनपुट किए गए डाटा को प्रोसेस करके और आउटपुट हमको देता है। मतलब हम कोई डाटा दे रहे हैं कंप्यूटर सिस्टम को तो वो हमारा इनपुट हो गया, उसको ये क्या करेगा, प्रोसेस करके ये कंप्यूटर सिस्टम में और वो हमको आउटपुट देगा। तो ये मेन काम होता है सीपीयू का। सीपीयू को जो है आप कंप्यूटर का आप ब्रेन भी कह सकते हैं, ये बहुत बार आप सुने भी होंगे कंप्यूटर का ब्रेन आप किसको कहते हैं, तो सेंट्रल प्रोसेस यूनिट को कहते हैं। आज के इस डिजिटल दुनिया में हम सेंट्रल प्रोसेस यूनिट को और भी नाम से जानते हैं, जैसे कि हमारा हो गया प्रोसेसर कह दीजिए, इसी को आप सेंट्रल प्रोसेस यूनिट को ही हम प्रोसेसर शॉर्ट फॉर्म यूज करते हैं, या माइक्रो प्रोसेसर हम शॉर्ट फॉर्म यूज करते हैं, या सेंट्रल प्रोसेसर भी हम इसे कहते हैं। इसे जो है कंप्यूटर का दिमाग ब्रेन भी कहा जाता है। सीपीयू जो है, सीपीयू के मुख्य तीन कंपोनेंट होते हैं, वो हमारा होता है स्टोरेज यूनिट या उसी को हम मेमोरी यूनिट कहते हैं। सेकंड हमारा होता है कंट्रोल यूनिट और तीसरा हमारा होता है A L U arithmetic and logic unit. Storage unit और मेमोरी यूनिट क्या है समझिएगा। स्टोरेज यूनिट सिस्टम के डाटा, इंस्ट्रक्शन और रिजल्ट को स्टोर करके रखती है। कोई भी डाटा हो या इंस्ट्रक्शन हो और उससे होने वाला आउटपुट मतलब रिजल्ट जो है ये, ये स्टोर करने का काम कौन करेगा, स्टोरेज मेमोरी या स्टोरेज यूनिट का काम रहता है उस डाटा को मैनेज करना। अब जो हमारा दो यूनिट है, कंट्रोल यूनिट या ए एल यू यूनिट या, तो इसमें जो है इसको अगर सपोज that control unit को कोई भी डाटा का ज़रूरत है और वो स्टोरेज यूनिट के पास है तो क्या करेगा, स्टोरेज यूनिट जो है उस डाटा को ट्रांसफ़र कर सकता है किसी और भी यूनिट को। स्टोरेज यूनिट का जो हम एग्जांपल की बात करेंगे तो रैम हो, रोम हो, हार्ड डिस्क हो, ये सब हमारा जो है स्टोरेज यूनिट का एग्जांपल हो जाता है। देन हमारा जो है कंट्रोल यूनिट, जैसा कि इसका नाम से आपको पता चल रहा है, इसका यूनिट का काम होगा नियंत्रण करने का, किसी भी चीज़ पे कंट्रोल करने का, मतलब कंप्यूटर के सभी पार्ट पे ऑपरेशन को कंट्रोल करता है हमारा कंट्रोल यूनिट। और हमारा जो है तीसरा A L U, A L U मतलब अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट। इसमें जो है दो पार्ट है, एक तो आप देख रहे हैं अर्थमेटिक और दूसरा हमारा है लॉजिक। तो अर्थमेटिक सेक्शन समझिएगा क्या है, अर्थमेटिक सेक्शन का काम है, नाम से स्पष्ट है अर्थमेटिक। अर्थमेटिक हम लोग कहाँ पढ़ते हैं, अंक गणित में, तो उससे जुड़ा जो भी प्रॉब्लम होगा उनको ये सॉल्व करेगा अर्थमेटिक सेक्शन। और लॉजिक सेक्शन जो है कोई भी लॉजिकल चीज़ हो, जैसे तुलना करना, चुनाव करना या मैचिंग करना, ये सब क्या चीज़ होता है, लॉजिक सेक्शन में आता है। तो इसका काम हमारा करेगा लॉजिक सेक्शन। लेकिन अर्थमेटिक जैसे मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, डिवीजन, ये सब क्या है, मैथ का है, अंक गणित का है, तो वहाँ पे जो भी डाटा हमको काम करने को मिलेगा तो वो अर्थमेटिक सेक्शन होगा। तो ये हमारा था इसका कंपोनेंट। आप लोगों को पता है कि कंप्यूटर सिस्टम में आप लोग जो सीपीयू यूज करते हैं तो आप पूछते हैं कि कौन सा ये सीपीयू पे बेस्ड है। तो दुनिया में अभी सबसे दो बड़े कंपनी जो है सीपीयू बनाती है तो उसका नाम है इंटेल और एएमडी। साथ ही हम एएमडी जो है उसी को हम एएमडी राइजन जो कहते हैं, आप समझ ही रहे होंगे।
तो ये दुनिया की वो दो सबसे बड़ी कंपनी है जहां हम बात करते हैं वो सीपीयू को निर्माण करता है, प्रोडक्ट प्रोडक्शन करने का काम करता है। तो I hope आपको सारा कंसेप्ट जो है क्लियर हो गया होगा। अदरवाइज आपको कोई भी और डाउट्स रहता है तो नीचे कमेंट कीजिए। साथ ही चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। तो चलिए मुझे दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द।